दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Tula Rashi वाले जातकों का 2022 में पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा। तो जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि कोई नई वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आइए जानते हैं Tula Rashifal 2022 के अनुसार पारिवारिक जीवन को समझें तो उसमें इस वर्ष Tula Rashi के जातकों को सामान्य ही फल प्राप्त होंगे। खासतौर से जनवरी से लेकर मार्च के मध्य समय तक आपको कुछ पारिवारिक समस्याओं से दो चार होना पड़ सकता है, क्योंकि इस दौरान आपके परिवार व कुटुंब का चतुर्थ भाव कई पाप ग्रहों द्वारा प्रभावित होगा। इस दौरान आपका घर के सदस्यों के साथ किसी कारणवश विवाद भी संभव है, क्योंकि अप्रैल माह में राहु का गोचर मेष राशि में और शनि का कुंभ राशि में होने से आपके पारिवारिक जीवन पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। ऐसे में परिवार के सदस्यों से बातचीत करते समय अपने शब्दों पर नियंत्रण रखें और उनके साथ मर्यादित आचरण करें। इस दौरान आपको किसी भी कारणवश पारिवारिक मामलों को लेकर कोर्ट कचहरी जाने से भी बचना चाहिए। जून से लेकर सितंबर माह तक कुछ जातकों को अपने परिवार से दूर रहना पड़ सकता है। इस दौरान आपको अपने परिवार का सहयोग मिलेगा। खासतौर से पिता आपका बढ़ चढ़कर सहयोग करते हुए आपका मार्गदर्शन करेंगे, जिससे आपका उनके प्रति सम्मान बढ़ेगा। साल के अंतिम तीन महीने यानी अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर आपके भाई बहनों के लिए उत्तम है। इस दौरान उन्हें बुजुर्गों का आशीर्वाद मिलेगा, साथ ही आपकी भी परिवार के बीच छवि बेहतर होगी और इससे आपको घर पर उचित सम्मान प्राप्त होगा। तो दोस्तों ये था Tula Rashi वाले जातकों का 2022 में पारिवारिक जीवन। तो आशा करते हैं हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। नमस्कार।